हलो एंड वेलकम टू स्टन स्टोरी आज के इस वीडियो में हम देखेंगे रिकॉनेटेड एज एसलाइम का एपिसोड सेवन तो चलिए वीडियो को शुरू करते है बिना किसी देरी के इस एपिसोड के शुरू में हमें शिजू का पास्ट दिखाया जाता है शिजू के सामने वही आदमी होता है जिसने शिजू को समन किया था अब वहाँ पर एक पन खा जाता है जिससे एक मॉन्स्टर समन हो जाता है अब हमें इस आदमी का नाम पता चलता है इसका नाम लियोन होता है और ये एक दीमन लॉड होता है वो मॉंस्टर कहता है लियोन मैं तुम्हें मार कर दीमन लॉट बन जाओंगा अब लियोन शिजु के अंदर के फायर स्पिरिट को जगा देता है जिसका नाम फिरित होता है फिरेच शिजू को कंट्रोल करके उस monster को अपने flame से एक जटके में जला देता है अब लियोन शिजू का नाम पूछता है और कहता है आज से तुम्हारा नाम शिजू है अब शिजू एक जंगल में होती है जहाँ एक लटकी एक छोटे monster के साथ खेल रही थी शिजु भी वहाँ जाती है फिर दोनों उस मॉंटर के साथ खेलने लगते है अब शिजु और उस लड़की में दोस्ती हो जाती है अगले सिन में हम शिजु और उसके दोस्त को लियून के घर के अंदर देखते है चोटा मॉंस्टर लियून को देख कर भौकने लगता है प्रेंट में हम शिजू को देखते है, जो नींच से उठ जाती है, ये सब वो सपने में देख रही थी, शिजू एरन को देख रही होती है, तब ही उसे इफरित कंट्रोल करने की कोशिश करता है, अब अगले सीम में शिजू रिमूरू के विलेज को देख रही होती है, पीछ कि मैं यहाँ जाद देर तक रही तो सबको प्रोब्लम हो जाएगा और मुझे एक गोल भी पूरा करना है रिमूरू पूछता है कैसा गोल शिजु बोलती है मुझे उसे धून ना है जिसने मुझे समन किया है दोस्तों यहाँ पर लियों की बात हो रही है अब रिमूरू कहता है जब तुम उसे धून लोगी तो फिर तुम उसका क्या करोगी इस पर शिजु कुछ भी नहीं बोल पाती तभी रिमूरू टॉपिक बदलता है और कहता है कोई बात नहीं तुम यहाँ कभी-कभी आती रहना ये सुनकर शिजु रिमूरू और रंगा को गले लगा लेती ह है अब दूसरे सीन में एरन और शिजु साथ में होते है एरन बोलती है शिजु तुम हमारे साथ एडवेंचे पर क्यों नहीं चलती हो इतना जल्दी गुडबाई बोलना मुझे अच्छा नहीं लग रहा शिजु कहती है मेरे लास्ट जर्नी में साथ देने के लिए तुम् होता है इफरित शिजु को कंट्रोल कर लेता है शिजु का मास्क एकदम से तूट जाता है फिर एक धमाका होता है और शिजु के चारों तरफ आग की लपते होती है ये सब देखकर एडवेंचरर कहते है क्या ये शिजु इजावा है दकनक्योर ओफ फ्लेम्स ये तो 50 साल पहले गिल्ड की हीरो थी लेकिन ये तो रिटायर हो गई थी अब शिजु का मास्क नीचे गिर जाता है और हम शिजु के आखों में आसु देखते है शिजु इफरित में बदल जाती है और हम इफरित को उसके रियल फॉम में देखते है इफरित कुछ मॉंस्टर को समन करत जिसका नाम सेलमेंड होता है रिमूरू इफरित से बात करने जाता है लेकिन वो फायर बॉल से हमला करता है रिमूरू भी वाटर ब्लेट से हमला करता है लेकिन उसके आग के सामने सारा पानी एवापरेट हो जाता है अब सेलमेंड रिमूरू पर हमला करने लगते है रिमूर रिमूरू को एक आइडिया आता है और वो एरन को अपने उपर आइस अटेक करने को कहता है फिर रिमूरू उस अटेक को खुद में आब्जव कर लेता है जिससे रिमूरू को भी वो स्किल मिल जाता है अब इफरित एडवेंचरर पर अटेक कर देता है जिससे उनकी हालत खर हो जाते है लेकिन फिर भी रिमूरू इफृत के जाल में फस जाता है और इफृत एक खतरनाक flame attack करता है रिमूरू flame के अंदर चिलाने लगता है ये मेरी slime की छोटी और बेकार जिंदगी अब खत्म होने वाली है लेकिन तबी रिमूरू रुकता है और कहता है मेरे पास तो फायर रजीस्टेनस है मैं तो फालतू में इचिला रहा था अब इफृत को लगता है रिमूरू का खेल खत्म हो गया लेकिन तबी रिमूरू अपने स्किल से इफृत को बांध देता है और फिर अपनी प्रेडेटर स्किल देती है ये आवाज वेल्डोरा को होता है वेल्डोरा कहता है तुम मेरे दोस्त रिमूरू के लिए कोई मैच नहीं हो यहां से निकलना नाममकिन है अब हार मान लो फिर वेल्डोरा अपना इंट्रोडक्शन इफरित को देता है और कहता है मुझे तुम से लडने में बहुत म सोडला सको थैंक फॉर वाचिंग